ए, जल्दी आना। हे भगवान, ये कैसे पागल से पाला पड़ा है।
ए, तू पागल, तेरी मौसी पागल, तेरा झुनझुन पागल, तेरा बाप पागल।
बदतमीज, खबरदार जो मेरे पापा को कुछ कहा तो। You monkey, idiot, stupid, useless, good for nothing.
एक ले तेरा सफेद भालू आ गया।
क्या हो रहा है, क्या हो रहा है? क्या क्या कहा तुमने?
आ, मैं कुछ नहीं, ये मैडम आपके जितने खूबसूरत नाम है ना, एक एक करके गिनवा रही थी।
हाँ, क्या?
Bloody fool, monkey, idiot, good for nothing, और क्या बोला? हाँ, कुत्ता, सुअर, जंगली।
वो तो मैं हूं।
अच्छा
हाँ, बल्कि उससे भी क्या गुजरा जो तू जैसे के साथ ऐसा बेवकूफी का सौदा किया।
क्या बोलता?
अब मुझ पर एक मेहरबानी कर।
करूंगा, लेकिन उसके लिए एक्स्ट्रा फीस लूंगा।
अरे दूंगा दूंगा, एक लाख रुपया दूंगा।
ए, झूठ मूठ के सपने मत दिखा।
अरे नहीं, सच बोल रहा हूं। मेरा एक काम कर दे, आ, दोनों हाथ ला, मेरा गला दबा दे, मुझे मार डाल, मेरा गला दबा दे, मुझे मार डाल।
चल जल्दी बोल। ज्यादा चालाक मत बन झुनझुन वाला, तू मर गया तो मेरा पैसा कौन देगा?
अबे वो पैसे के लालची, मैं सब मुसीबतें तुझे खुश करने के लिए नहीं झेल रहा। मुझे तो उस आदमी पर तरस आता है। मैं उसकी आंखों में दुख के तैरते हुए आंसू नहीं देख सकता। मुझे डर है कि कहीं दुख से उसका दिल न फट जाए, इसीलिए मैं तेरे सारे नखरे बर्दाश्त करता फिर रहा हूं।
बस बस बस, लेक्चर बंद करो और बताओ कि इतने दुखी क्यों हो रहे हो?
ये जो तुम दोनों के बीच में महाभारत चल रही है ना, उसका पता राजा साहब को चल चुका है।
अंकल,
बिशंबर की मां तुम दोनों के किस्सों की पोटली खोल चुकी है। ये तो हमारी किस्मत अच्छी थी कि उनकी बातें सारी मेरे कानों पड़ गई। आज रात राजा साहब मामले की तहकीकात करने खुद तुम दोनों के कमरे में आ रहे हैं। अब बचने का एक ही रास्ता है, इधर आओ।
वो क्या है? हाँ?
ऐसा करना।
राधा मेरी जान, मैं कितना किस्मत वाला हूं कि तुम जैसी सपनों की रानी मेरी जिंदगानी बन गई। ओ राधा,
पता है मेरे पापा तुम्हें दिलो जान से चाहने लगे हैं।
राधा, आज तक मैंने अपनी जिंदगी में तुम्हारे डैडी जैसा नेक, रहम दिल और अच्छा इंसान नहीं देखा। राधा, मन करता है तुम्हारे होठों को चूम लूं।
अरे ये क्या कर रहे हो? कोई देख रहा है।
कौन?
चंदा।
तू आदमी नहीं कुत्ते की दुम है जो बारह साल के बाद टेढ़ी की टेढ़ी रहेगी।
मामा जी, मुझे स्वर्गीय मामी जी की कसम, ये सब इन लोगों की टेढ़ी चाल है, तेरे क्रिकेट वॉक।
अगर तूने अपनी ये लोमड़ी वाली चाल बंद नहीं की तो मैं तुझे मार मार के दुम्बा बना दूंगा। इडियट।
माँ, क्या मैं इस घर का कुत्ता हूँ? जो भी आता मुझे लात मार के चला जाता है।
As And but
uncle खाना तैयार है, चलिए।
hmm in the
और उस गधे को भी बुला लीजिए।
गधे को भी। चल गधे।
बेटे खाने से पहले <laughs> छोटा सा हो जाए एपेटाइजर। कम ऑन, ससुर और दामाद के बीच में ये शर्म और लिहाज किस लिए?
ठीक है, आप कहते तो आज
हाँ
आज नहीं और कभी पी लूंगा। आज भूख लगी है, बहुत ज्यादा खाना खाऊंगा।
हाँ
इतना कम?
तुम्हारा शरीर डबल रोटी की तरह फूल रहा है। एक महीना डाइटिंग करनी है तुम्हें, वरना कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाएगा। डॉक्टर ने कम करने को कहा है।
ये झूठ है, झूठ है।
ऐसा किस डॉक्टर ने कहा है बेटी?
हाँ
आप बीच में टांग मत अड़ाइए, जो डॉक्टर ने कहा है वही होगा।
हाँ।
लेकिन
अरे लेकिन बेटे ये तुम्हारा पति है।
हाँ, और पति की तंदुरुस्ती का ख्याल रखना पत्नी का परम धर्म है ना।
बेचारा भूखा रहेगा तो तुम पर पाप चढ़ेगा, बेचारा मर जाएगा।
हाँ
भूखा क्यों रखूंगी? मैंने इनके लिए खास जूस बनाया है।
हाँ जूस है, जूस है तो ठीक है, ये खाना नहीं चाहिए।
हाँ,
जूस लेकर आओ, जूस लेकर आओ, जूस लेकर आओ।
अभी लाई।
विजय, पति पत्नी का प्यार क्या होता है ये दुनिया वाले आकर तुम दोनों को देखें तब पता चलेगा उनको।
<laughs> ये तो पता चल ही रहा है। <laughs>
ये रहा आपका जूस। दस पंद्रह करेलों को निचोड़कर मैंने खुद अपने हाथों से बनाया है, क्योंकि डॉक्टर ने खास तौर से पिलाने को कहा है। है ना अंकल?
ये डैडी, या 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 क्या या या मैं करेले का जूस नहीं पीऊंगा।
या या या
बेटे ये करेले का जूस तुम्हारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। ये दवा भी है और टॉनिक भी है, पियो।
अरे
ये तुम्हें और मजबूत करेगा, पियो इसे।
मैं मैं सब नहीं पीऊंगा।
अरे
पियो पियो पियो,
इन्हें पीने के लिए कहिए ना पापा।
हाँ बेटे ये करेले का जूस ही तो है, कोई जहर थोड़े ना। पियो, पिलाओ इसे।
पिला बेटी, हाँ पिला।
नहीं नहीं, मैं खुद पीऊंगा, मैं खुद पीऊंगा, मैं खुद पीऊंगा।
शाबाश शाबाश, पी जाओ बच्चे की तरह, शाबाश।
शाबाश शाबाश।
हाँ
देखो बेटे कड़वा होगा तो सोने से पहले एक गिलास दूध का जरूर पी लेना।
चुटकी भर शक्कर फाँक लेना जरूर, बहुत फर्क पड़ता है उससे।
हाँ अरे कड़वा है, कड़वा,
उधर उधर बेटा, उधर इधर। अरे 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 ले जाओ ले जाओ ले जाओ इसको बच्चे, ले जाओ इसको, दूर ले जाओ कहीं।
शाबाश, कुछ नहीं।
हाँ।
ए तिकी छुरी, पैसों की जरूरत ने मेरे पैर बांध रखे हैं। तुम लोगों को बर्दाश्त करने के अलावा मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, वरना तुझे और तेरे झुनझुन वाले को ऐसा घुमाता कि हाथ में झुनझुना लेकर पागल भिखारी की तरह फिरता रहता। ए, सुनती है कि कान में रुई पड़ी है?
ए, मैं तुम्हें कई बार कह चुकी हूँ, ये तू तड़ाक वाली जुबान मुझ पर चलाओगे तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
तुम करेले के कड़वे रस पिलाओगी तो मेरी जुबान इससे भी कड़वे कड़वे बोल सुनाएगी, इतने कड़वे कि तुम खड़ी खड़ी करेले की बेल और नीम का झाड़ बन जाओगी।
राधा बेटी दूध पी लो।
अच्छा दूध लेकर आओ, जा, भूख लगी है।
अभी तक सोई नहीं आंटी? अभी सोऊंगी।
लाओ लाओ जरा देख लूं शक्कर बराबर डाली है कि नहीं।
हाँ अभी बताती हूँ। वाह बहुत अच्छा, एकदम बराबर। अब तुम सो जाओ। हाँ, खाली पेट हो तो नींद बहुत मीठी आती है। सो जाओ।
अरे मुझे मीठी नींद सुलाने वाली, इसे एक ग्लास दूध का ऐसा बदला लूंगा कि देखना तू बाल्टी भर भर कर आंसुओं से रोएगी, और अगर ऐसा नहीं किया ना तो मेरा नाम भी विजय नहीं।
हाँ। हाँ।
पत्ता दो।
हम्म
आ, क्या पत्ता दिया है भाई?
हम्म हम्म हाँ
<laughs> मच्छर बात हो गए हैं।
हाँ, क्या बात है सनी? हाँ बेटे, चेहरे पर उदासीनता क्यों है?
जी वो
कम ऑन, स्पीक अप, बोलो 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 बोलो, क्या बात है?
मैं सोच रहा हूं कि
हाँ,
सोचने का काम हमारा है।
ठीक है बतला देता हूं।
कम ऑन, घबराओ नहीं घबराओ नहीं। अरे ससुर और दामाद के बीच में पर्दा कैसा? Come on, speak up, up.
जी वो क्या है कि मैं अपनी माँ की चौथी औलाद हूँ।
हाँ
मेरे से पहले तीन मरे हुए पैदा हुए थे।
हाँ
जी ज्ञान ध्यान वाले ज्योतिषियों ने कहा कि हर रोज तुम्हारी माँ को बर्फ के पानी में सर से पांव तक नहलाकर भीगे कपड़ों में जमीन पर लुढ़काते हुए मंदिर तक ले जाना पड़ेगा, नहीं तो तुम्हारा चौथा बच्चा भी मरा हुआ पैदा होगा।
हाँ हम्म
तो मेरी माँ ने वैसा ही किया, तब जाकर मैं जिंदा पैदा हुआ। मेरी माँ ने मरने से पहले मुझे बतला दिया था कि बेटे तेरी शादी के बाद तेरी पत्नी के शरीर में वही भूत प्रवेश करेगा, तो तू तेरी पत्नी को बर्फ के ठंडे पानी में सर से पांव तक नहलाकर भीगे कपड़ों में जमीन पर लुढ़काते हुए मंदिर तक ले जाना, वरना मेरी भी औलाद मरी हुई पैदा होगी।
हाँ?
लेकिन मैं राधा को इतना कष्ट दूं, डैडी मेरा मन नहीं मानता।
No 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 Sunny, मन को मारो गोली और अपनी होने वाली औलाद के बारे में सोचो। तुम्हारे तीन भाइयों की तरह अगर वो भी कहीं मरी हुई पैदा हुई तो ऐसे जीने से क्या फायदा?
लेकिन इतनी ठंडी के मौसम में सवेरे सवेरे बर्फ के पानी में मेरी राधा नहाएगी, ये सोचकर मेरा दिल डूबने लगता है। नहीं डैडी नहीं, इतना बड़ा अत्याचार मैं अपनी पत्नी पर होने नहीं दूंगा, चाहे मेरी औलाद मरी हुई क्यों ना पैदा हो, मुझे परवाह नहीं।
अपनी बेटी को थोड़ी सी तकलीफ से बचाने के लिए मैं अपने खानदान के चिराग को बुझने दूं? कभी नहीं बेटे, मरने से पहले मुझे भी तो नाना कहकर पुकारने वाली आवाज सुननी है।
अरे यार ये जो कुछ कह रहा है पुरानी दकियानुसी बातें हैं, इन पे चलना सरासर बेवकूफी है, जहालत है।
No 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 no, धर्म की बातों पर मेरा पूर्ण विश्वास है। यस, अभी आए।
हाँ।
ये सब क्या है?
उसने मुझे कड़वा जूस पिलाया, मैं उसे बर्फ के पानी में नहलाऊंगा। यह है घमंडी गर्दन तोड़ने के नुस्खे।
ये आप क्या कह रहे हैं पापा? ये सब फजूल बातें हैं।
नो नो, ये बातें फजूल नहीं है। ये हमारे बड़े बुजुर्गों की बनाई हुई रस्में हैं। इनको समझना, उन पर चलना हमारा फर्ज है। कल को भगवान न करे अगर तुम्हारी औलाद मुर्दा पैदा हुई, मेरा तो दम ही उखड़ जाएगा। ये एक बात मेरी तुमको माननी पड़ेगी, ओके?
जय जगदम्बा देवी, जय जगदम्बा देवी, भूत प्रेत निकाल जगदम्बा देवी, जय जगदम्बा देवी, जय जगदम्बा देवी, जय जगदम्बा देवी, भूत प्रेत निकाल, दूध पिया जगदम्बा देवी, जय जगदम्बा।
जय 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 जय। विजय, ये दूध का कौन सा श्लोक पढ़ रहे हो तुम?
जी मैं जगदम्बा माँ से प्रार्थना कर रहा हूँ कि इस शेरनी को ठीक कर दे, जितना चाहे दूध पी ले।
हाँ, जय जगदम्बा देवी,
दम, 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 भूखा पेट माँ,
जय जगदम्बा।
जय जगदम्बा देवी,
कड़वा जूस पिला।
जय जगदम्बा।
अब ये जूस का क्या श्लोक है?
ये श्लोक पर बिल्कुल सही जा रहा है। दरअसल जब आप अमेरिका चले गए थे तो श्लोक बदल गए थे, आरती बदल गई थी। वो जय जगदीश हरे की जगह वो क्या, जय जगदम्बा,
जय जगदम्बा।
जय जगदम्बा,
इस नालायक लड़की की रक्षा कर माँ, इस डायन को सबक सिखा माँ, इसे ठीक कर दे माँ,
जय
जय जगदम्बा।
माँ, माँ,
उठ जाओ, उठ जाओ, जय जगदम्बा।
जय जगदम्बा,
इसे जिंदगी भर के लिए ठीक कर दे माँ।
अरे बच्ची बच्ची
ब्रुतम ब्रुतम।
जय जगदम्बा।
बच्ची बच्ची।
भैया,
अबे ओ मुसीबत की अगरबत्ती, तू यहाँ कैसे चला अबे?
अरे तुमको ढूंढते ढूंढते बस की टिकट में सारे पैसे खर्चे हो गए। एक एक पैसा सूद के साथ वसूल करके जाऊंगा। कैसे बोले थे कि अंग्रेज का आधा आधा माल बांट लेंगे, तुम्हारे बोलने पे मैं दरिया में कूदा और तुम मुझे धोखा देके भाग गए।
अबे ओ लंबाई के तसव्वुर में जीने वाली बचपन की लानत, उस कंगाल अंग्रेज के पास एक दमड़ी भी नहीं थी सिवाय उसके सफेद चमड़ी के।
वाह वाह वाह, तुम क्या समझते हो कहानी सुन के मैं वापस चला जाऊंगा? मैं पैसे लिए बगैर यहाँ से हिलने वाला नहीं।
अच्छा तो तेरे को हिस्सा चाहिए तो फिर सुन, मुझे उस अंग्रेज से एक लाख पचास हजार रुपए मिले और एक लाख सोने के बिस्किट, लेकिन मैं उसमें से एक दमड़ी भी तुझे नहीं देने वाला हूं।
और नहीं तो क्या। हाँ। है अरे वाह
अगर तेरे में हिम्मत है तो मेरे से ले लेना। पैदाइशी नंगा साला।
भैया भैया, मैं भी अपना हिस्से का रुपया लिए बगैर यहां से हिलूंगा थोड़ी।